2024 का चुनाव 2019 से भिन्न होगा और 2024 में आदरणीय स्मृति ईरानी जी अपने काम के लिए पिछली बार से कई गुना मतों से ज़्यादा से विजयी होंगी यहाँ पर अमेठी में। दीदी ने जो किया अमेठी के लिए वो हम लोग उसके प्रति कृतज्ञ रहेंगे सर। मैं पूछना चाहता हूँ उन कांग्रेस के लोगों से बड़ी विनम्रतापूर्वक से कि दो उनके पिताजी यहाँ पर सांसद थे, उनके माताजी यहाँ सांसद थी, सब लोग यहाँ पर सांसद थे, लेकिन आज तक उन्होंने एक मकान की ईंट नहीं रखी और कहते हैं मेरा घर है। आदरणीय हम सबकी लोकप्रिय दीदी स्मृति ईरानी जी ने कहा कि हम अपना मकान बनाएंगे। पाँच साल के अंदर उन्होंने अमेठी में अपना मकान निर्मित किया। मैं कहता हूं महीने दो महीने में चार महीने में एक बार रुकते, लेकिन उन्होंने इतना भी गंवार नहीं समझा। चुनाव हारने के बाद चले गए, पलट के इस अमेठी की तरफ निहारना पसंद नहीं किया उन लोगों ने।
स्मृति ईरानी या फिर राहुल गांधी?
जी नहीं, इस टाइम तो जो है स्मृति ईरानी हमारी दीदी का ही मामला चल रहा है इधर से, और मालिक ने चाहा तो आगे को भी चलता रहेगा।
पाँच सालों में ज्यादा विकास देखने को मिला अमेठी में या फिर पंद्रह सालों में?
जी नहीं, पाँच सालों में जो है बहुत ज़्यादा मिला है और बहुत ही अच्छा मिला है। देखिए कोरोना के टाइम में इतना बड़ा मामला हुआ और ये सब और भी कुछ चीज़ें हैं, काफ़ी काम किया है, ऐसा नहीं है।
दीदी ने उसको तत्काल मरम्मत की। रोड का मामला हो, रोड की हर एक गांव गली की सारी रोडें कंप्लीट हैं। और सबसे ज़्यादा तो बात इतना समय उन्होंने दिया अमेठी के लिए, अपना परिवार जैसे हारने के बाद भी चौदह से कंटिन्यू बनी रही, दुख सुख में सबके शामिल रही। इसलिए चाहते हैं हम लोग भी, हमारी यहाँ की जनता चाहती है कि दीदी तो दोबारा भी सांसद बने।
अच्छा, यहाँ की जनता भोली भाली जनता थी, उनको उन्होंने छला, इस तरीके से छला कि मतलब बस कांग्रेस के बता देंगे राजीव गांधी के लड़के वोट उनको मिल जाता मिल जाया करता था, कार्य नहीं देखे जाते थे।
इसके बारे में राहुल गांधी के पूर्वज जो थे उन्हीं के नाम पे वोट मिला था। राहुल गांधी को फेस टू फेस कोई देखा नहीं है। कि स्मृति ईरानी के कार्यकाल में सब दिख रहा है आदमी, हमको पूछने की जरूरत नहीं है, मतलब दिख रहा है। रोडों पे चलो तो अच्छे रोड मिल जाते हैं, गांव-गांव से जाने के लिए रोड बढ़िया बन गए।
नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल Pyara Hindustan में और मैं रानी गुप्ता आपके साथ। इस वक्त हम लगातार लोकसभा चुनावों को लेकर के कवरेज कर रहे हैं और जनता के बीच में जा करके उनका सर्वे कर रहे हैं, उनका मूड जानने की कोशिश कर रहे हैं कि आखिर इस बार वो किसकी सरकार बना रहे हैं। और इस बार हम मौजूद हैं उत्तर प्रदेश की सबसे ज़्यादा हाई प्रोफाइल सीट कही जाने वाली अमेठी के तिलोई विधानसभा क्षेत्र के मोहनगंज एरिया में। और यहाँ पर हम सीधे जनता से बात करते हैं कि आखिर वो इस बार किसके जिता रहे हैं। क्या 2019 की तरह एक बार फिर से यहाँ पर केंद्रीय मंत्री और बीजेपी प्रत्याशी स्मृति ईरानी जीत हासिल करेंगी या फिर जिस तरीके से एक बार फिर से चर्चा चल रही है कि राहुल गांधी यहाँ से चुनाव लड़ सकते हैं तो उन्हें जीत दिलाई जाएगी। क्या नाम है आपका?
पंकज अवस्थी हमारा नाम है।
ये बताइए कि क्या माहौल इस वक्त अमेठी में चल रहा है, स्मृति ईरानी के फेवर में या फिर गांधी परिवार के फेवर में?
2024 का चुनाव 2019 से भिन्न होगा और 2024 में आदरणीय स्मृति ईरानी जी अपने काम के लिए पिछली बार से कई गुना मतों से ज़्यादा से विजयी होंगी यहाँ पर अमेठी में। उन्होंने जो विकास की नींव रखी है 2019 के बा, बाद से लगातार अमेठी में मेडिकल कॉलेज सबसे बड़ा जो इम्प्रूवमेंट दीदी लेकर आई, मेडिकल कॉलेज लेकर आई और मेडिकल कॉलेज का बहुत तेज गति से निर्माण कार्य चल रहा है। दूसरा सबसे बड़ा काम हुआ 200 बेड का हॉस्पिटल यहाँ से लगभग पाँच किलोमीटर दूरी पर है। अल्ट्रासाउंड, ईसीजी, सारी सुविधाएँ, लगभग ढाई तीन सौ की ओपीडी वहाँ पर रोज हो रही है। बीस से बाईस डॉक्टर अपॉइंटमेंट हो चुके हैं। ये बहुत बड़ी जनता को सुविधा मिल रही है।
आप मेडिकल क्षेत्र में ये कामें गिनवा रहे हैं और कह रहे हैं कि ये काम जो है वो बीजेपी और स्मृति ईरानी ने किया है। क्या गांधी परिवार ने इतने दिनों में अमेठी में मेडिकल फैसिलिटीज भी जनता को नहीं दी थी?
एकमात्र मेडिकल फैसिलिटीज़ के नाम पे इनके पास कुछ नहीं था, केवल एकमात्र मुंशीगंज का इनके पास अस्पताल था, वह भी इनका अपना अस्पताल था, अपनी व्यवस्था के अंतर्गत चलाते थे, कोई जनता को मूलभूत सुविधाएं नहीं मिलती थी। अब आप समझिए कि 200 बेड के हॉस्पिटल में जब कोरोना काल का वक्त था, जब विषम परिस्थितियां थी, पाँच पाँच छः छः ऑक्सीजन प्लांट पूरे अमेठी में दीदी ने दिए। आज भी आप जाइए उस विद्यालय में, जान बची है लोगों की उस कोरोना के जो है ऑक्सीजन ऑक्सीजन प्लांट से जो दीदी ने यहाँ पर दे रखा, समझिए कोरोना काल में दीदी ने जो किया अमेठी के लिए, वो हम लोग उसके प्रति कृतज्ञ रहेंगे सदैव।
लेकिन कांग्रेस पार्टी तो ये कहती है कि 2019 में उनसे भूल हो गई थी अमेठी की जनता से, जिसकी वजह से उन्होंने कमल का फूल चुन लिया था, लेकिन अब अमेठी की जनता से ये भूल नहीं होगी, बल्कि वो हाथ का पंजा चुनेंगे।
ऐसा नहीं है। 2000 अगर व्यक्ति अपने परिवार और अपना घर मानता है, उनके पुरखे दादे कहते थे कि यह मेरा परिवार और मेरा घर है अमेठी। मैं पूछना चाहता हूं उन कांग्रेस के लोगों से बड़ी विनम्रतापूर्वक से कि दो हज़ार उनके पिताजी यहाँ पर सांसद थे, उनके माताजी यहाँ सांसद थीं, सब लोग यहाँ पर सांसद थे, लेकिन आज तक उन्होंने एक मकान की ईंट नहीं रखी और कहते हैं मेरा घर है। आदरणीय हम सबकी लोकप्रिय दीदी स्मृति ईरानी जी ने कहा कि हम अपना मकान बनाएंगे। पाँच साल के अंदर उन्होंने अमेठी में अपना मकान निर्मित किया। दूसरा मैं कहना चाहता हूं कि दीदी ने कहा ये मेरा परिवार है, तो लगातार उन्होंने परिवार के रूप में 2014 से चुनाव लड़ी और 2019 का चुनाव लड़ी, लगातार यहाँ पर सतत आती रही, चाहे वो सुख के कार्यक्रम रहे हो चाहे दुख के कार्यक्रम हो, दीदी लगातार आती रही। तीसरा मैं विषय और कहना चाहता हूँ आप, आप लोगों के माध्यम से कि गेस्ट हाउस में आकर के लगातार ये गांधी परिवार चुनाव लड़ता रहा और गेस्ट हाउस का मतलब होता है गेस्ट, और गेस्ट हाउस में केवल गेस्ट लोग रुकते हैं, ना कि परिवार के लोग रुकते हैं। अगर परिवार समझते तो अपना घर बनाते, मकान बनाते और यहाँ पर रुकते, ना बहुत रुक पाते। मैं कहता हूँ महीने दो महीने में चार महीने में एक बार रुकते, लेकिन उन्होंने इतना भी गंवार नहीं समझा। चुनाव हारने के बाद चले गए, पलट के इस अमेठी की तरफ निहारना पसंद नहीं किया उन लोगों ने।
अच्छा, ये कहा जा रहा है कि वायनाड में अब चुनाव खत्म हो चुका है, वहाँ के चरण का चुनाव संपन्न हो चुका है, तब ये खबर आ रही है कि राहुल गांधी यहाँ से चुनाव लड़ सकते हैं। आपको नहीं लगता कि अमेठी के बारे में उन्हें पहले सोचना चाहिए था?
बिल्कुल सोचना चाहिए था। अगर हम किसी चीज़ को अपना परिवार मानते हैं तो डर किस बात का था? आखिर वायनाड के साथ ही आगे अमेठी के लिए घोषणा कर देनी चाहिए थी, आना चाहिए उनको अमेठी में। डर किस बात का था? निश्चित रूप से अमेठी को उन्होंने विस्मृत कर दिया है अपने अतीत की गहराइयों में और इस अमेठी की तरफ देखना वो नहीं चाहते हैं। उन्होंने अमेठी को छोड़ दिया है। अब अमेठी दीदी की हो चुकी है और आगे दीदी की रहेगी। बस मेरा इतना कहना है आप लोगों के माध्यम से।
क्या नाम है सर आपका?
रईस अहमद।
क्या माहौल है अमेठी में, कौन जीत रहा है अमेठी से, स्मृति ईरानी या फिर राहुल गांधी?
जी नहीं, इस टाइम तो जो है स्मृति ईरानी हमारी दीदी का ही मामला चल रहा है इधर से, और मालिक ने चाहा तो आगे को भी चलता रहेगा। जी।
अच्छा, ये बताइए कि राहुल गांधी यहाँ से तीन बार सांसद रहे हैं, अभी स्मृति ईरानी एक ही बार सांसद रही हैं, तो पाँच सालों में ज़्यादा विकास देखने को मिला अमेठी में या फिर पंद्रह सालों में?
जी नहीं, पाँच सालों में जो है बहुत ज़्यादा मिला है और बहुत ही अच्छा मिला है। देखिए, कोरोना के टाइम में इतना बड़ा मामला हुआ और ये सब और भी कुछ चीज़ें हैं, काफ़ी काम किया है, ऐसा नहीं है।
अच्छा, ये बताइए कि राहुल गांधी कह रहे हैं कि अमेठी की जनता अभी भी उन्हें प्यार करती है, अगर वो यहाँ से चुनाव लड़ते हैं तो क्या जीतना संभव होगा? क्या अमेठी की जनता उन्हें एक बार फिर से समर्थन देगी?
जी, ऐसा तो नामुमकिन है, लगता नहीं है। अब कुछ भी आदमी का है वो बात अलग है, मगर यहाँ से जो है दीदी का ही मामला बहुत ज़ोरों शोरों से चल रहा है।
अच्छा, ये बताइए कि राहुल गांधी जब सांसद थे तब जनता के बीच में ज़्यादा जानते थे, जाते थे, उनका हालचाल लेते थे या फिर स्मृति ईरानी?
नहीं, दीदी जो है मतलब इस पाँच साल में जो है यहाँ पे काफ़ी दौरा उन्होंने किया है। हर बार जो है आती हैं, अपने लोगों जितने भी हैं सबसे अच्छा बुरा जो भी रहता है संपर्क करते हैं। और राहुल गांधी तो जो है जीत, मान लीजिए पहले भी जीत जाते थे तो कहाँ लोगों के बीच में इतना आते जाते थे।
लेकिन अभी बहुत सारे कांग्रेस के नेता हैं, वो उनका कहना है कि जब भारत जोड़ो न्याय यात्रा यहाँ से गई थी तो अमेठी में बहुत सारी जनता से उन्होंने मुलाकात भी की थी।
जी हाँ, करा था। ऐसे तो दुनिया है, आदमी जो है जिसको देखे, मगर जो सच्चाई है वो असलियत में यही है कि इधर से मामला जो है दीदी का ही रहेगा। और हमारी सब लोगों की बहुत कोशिश है, यहाँ बहुत मेहनत चल रही है।
क्या नाम है आपका?
ओम प्रकाश पासी जी।
क्या माहौल है अमेठी की जनता किसे चुन रही है?
दीदी स्मृति ईरानी जी को।
राहुल गांधी क्यों नहीं?
बिल्कुल नहीं, क्योंकि जो काम उन्होंने पंद्रह साल में नहीं किया वो दीदी ने हमारे पाँच साल में कर दिखाया है।
क्या कुछ खास काम गिनाएंगे स्मृति ईरानी का?
काम जैसे यहाँ मेडिकल कॉलेज की व्यवस्था नहीं थी, 200 बेड का अस्पताल हो गया, मेडिकल कॉलेज हो गया। हमारे यहाँ बहुत छोटा सा काम था, खाली बस स्टॉप था, तिलोई में एक ही स्टॉप, मगर आज तक बस स्टॉप का उन्होंने मरम्मत नहीं करा पाया। दीदी ने उसको तत्काल मरम्मत की। रोड का मामला हो, रोड की हर एक एक गांव गली की सारी रोडें कंप्लीट हैं। और सबसे ज़्यादा तो बात इतना समय उन्होंने दिया अमेठी के लिए, अपना परिवार जैसे हारने के बाद भी चौदह से कंटिन्यू बनी रही, दुख सुख में सबके शामिल रही, इसलिए चाहते हैं, हम लोग भी, हमारी यहाँ की जनता चाहती है कि दीदी तो दोबारा भी सांसद बने।
आपको नहीं लगता कि जैसे स्मृति ईरानी 2014 में हारी फिर भी अमेठी में वो बनी रही थी, राहुल गांधी 2019 में हारे वो वायनाड चले गए, आपको नहीं लगता वैसे ही उन्हें भी बने रहना चाहिए था अमेठी में?
बिल्कुल बने रहना चाहिए। अगर अपना परिवार समझते थे, अपना परिवार जानते थे, तो यहाँ की भी जनता जैसे कहती परिवार समझते थे तो परिवार के बीच में आना चाहिए थे, मिलना चाहिए थे। वो हारने के बाद में आज तक किसी केवल न्याय यात्रा के अलावा यहाँ नहीं, और उसमें भी किसी से उन्होंने संपर्क नहीं किया।
लेकिन कांग्रेस तो कहती है कि अभी भी राहुल गांधी जो है अमेठी की जनता का ख्याल करते हैं और अमेठी की जनता भी राहुल गांधी से बहुत प्यार करती है।
नहीं, प्यार करती थी, है नहीं। जब प्यार करती थी तो उनके खानदान परिवार तक आज तक उन्होंने चुनाव जीते, मगर जब वो अपना परिवार छोड़ के वायनाड को परिवार बना लिया है तो अब यहाँ की जनता फिर परिवार नहीं है, जो कि दुख सुख में साथ दे रहा उसका परिवार मान रही। और इसके मामले में दीदी स्मृति ईरानी ने अपना परिवार माना और इसलिए हम लोग भी ये परिवार उनको मान रहे हैं दीदी को।
क्या नाम है आपका?
बबलू मिश्रा।
किसे जिता रहे हैं अमेठी से?
दीदी स्मृति ईरानी।
राहुल गांधी क्यों नहीं? तीन बार सांसद रहे यहाँ से।
नहीं, तीन बार रहे हैं, बहुत सारा परिवार उनका सत्तर साल रहा है, रहा बहुत कुछ है, लेकिन जो आज नहीं है उसको हम कैसे जानें? हमने तो हमको लगता है दस पंद्रह साल हो गए हमने उनको देखा ही नहीं, जबकि मैं क्षेत्र में चलता हूँ, रहता हूँ। लोगों से पूछने पर जितना दीदी स्मृति ईरानी को लोग जानते हैं, राहुल गांधी के छोटे बच्चों को तस्वीर दिखाई जाए तो पूछना पड़ेगा कि राहुल गांधी ऐसे हैं। तो जिनको हम जानते ही नहीं हैं, जिनसे हमारा कोई ताल्लुकात नहीं है, दीदी जी कहीं भी आती हैं तो उसका प्रचार होता है, गांव के लोग इकट्ठा हो जाते हैं, हमको भी सूचना होती है कि हाँ दीदी आई हैं, हम भी पहुंच जाते हैं। तो आने जाने से ही तो संपर्क होता है, जो आएगा ही नहीं उसको क्या जानेंगे हम।
मतलब राहुल गांधी जो है जनता से ज़्यादा मिलते ही नहीं है अमेठी में।
नहीं मिलते, मिलने की बात ही छोड़िए, अमेठी ही आना होता है, इधर क्षेत्रीय लोकल में कहीं जाते ही नहीं हो। अपने ज़िले में अगर उनका आना होता है तो सिर्फ अमेठी आना होता है। बस ये कभी कल पेपर में पढ़ने को मिल जाएगा कि हाँ अमेठी आए थे, लेकिन कहाँ आए थे ये जानने की कोई ज़रूरत नहीं किसी को, और ना ही वो आवश्यकता समझते हैं किसी को, क्योंकि नाम पे ही उनको वोट मिल जाते थे, कार्य पे वोट नहीं मिला कभी उनको, उनको नाम पे वोट मिला है। अच्छा, यहाँ की जनता भोली भाली जनता थी, उनको उन्होंने छला, इस तरीके से छला कि मतलब बस कांग्रेस के बता देंगे राजीव गांधी के लड़के, वोट उनको मिल जाता, मिल जाया करता था, कार्य नहीं देखे जाते थे। हम एक बार दिल्ली गए हुए थे, वहाँ पर हमसे मतलब हम छूट गए थे, एक लोगों ने हमको हाथ दिया, हाथ देकर जब हम चढ़े, जब जब चढ़े तो उन्होंने पूछा भाई साहब कहाँ से, हमने कहा अमेठी से हैं। उनको बहुत ही अच्छा लगा, लेकिन उनको अच्छा लगा, हम तो यहाँ मौजूदा थे, हमको तो यहाँ पता था क्या है। तो ये दूर दराज के लोगों को अच्छा लगता था, लेकिन यहाँ की जो जनता थी वो निरंतर कोसती थी कि कब ये सरकार बदले और कब हमको अमन चैन मिले, हमको अच्छे रास्ते मिले, अच्छा जल मिले, अच्छी सुविधाएं मिले, जो कि दीदी के द्वारा गांव-गांव, गली-गली जो भी सामान आता है, बुजुर्ग कहीं भी बुजुर्ग देखिए अगर उनसे बात करिए तो उनको एक कंबल मिल जाता है। ये ज़मीनी कार्य जो हुए हैं, इस तरीके के कार्य राहुल गांधी के समय में कभी नहीं हुए। अगर हुए भी तो ठेकेदारों के द्वारा बहुत सारा सामान चला गया, वो न मालूम कहाँ दे दिए, क्या कर दिए, ये उनसे मतलब था, लेकिन पर्सनल उनसे कोई मतलब नहीं था कि वो कुछ किए हैं, बस।
क्या नाम है आपका?
राम बहोरे।
क्या माहौल है अमेठी की जनता किसे चुन रही है?
दीदी स्मृति ईरानी बहुत अच्छे वोटों से जीतेंगी।
राहुल गांधी क्यों नहीं?
अब इसके बारे में राहुल गांधी के पूर्वज जो थे उन्हीं के नाम पे वोट मिला था। राहुल गांधी को फेस टू फेस कोई देखा नहीं है।
मतलब आप ये कह रहे हैं कि राहुल गांधी की अपनी कोई पहचान नहीं है, उनके पिता के नाम पे वोट देते थे आप।
जी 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 जी। उनके खानदान की पिता की ओर लोग बाग देते हैं कि हाँ ये गांधी परिवार का है, इसलिए उनको वोट मिल जाता है। दो तीन बारी, एक बारी, तीन बारी जो जीते। लेकिन
अच्छा, ये बताइए कि तीन साल, तीन बार जिस तरीके से राहुल गांधी सांसद रहे, उसमें ज़्यादा विकास हुआ, अमेठी का काम हुआ उसमें, या फिर पाँच सालों में स्मृति ईरानी के द्वारा?
देखिए स्मृति ईरानी के कार्यकाल में सब दिख रहा है आदमी, हमको पूछने की ज़रूरत नहीं है, मतलब दिख रहा है। रोडों पे चलो तो अच्छे रोड मिल जाते हैं, गांव-गांव से जाने के लिए रोड बढ़िया बन गए। बाकी तो अच्छा है, सब कुछ अच्छा चल रहा है जी, अच्छे मतों से जीतेंगे।
अच्छा, आपको नहीं लगता राहुल गांधी 2019 में वायनाड चले गए, अब 2024 में वायनाड से फिर से चुनाव लड़ते हैं, वहाँ का चुनाव खत्म हो चुका है, तब अमेठी से वो चुनाव लड़ेंगे, इस बात की अब खबर आ रही है।
लड़ेंगे तो भाई लड़ेंगे, उनका वो है, उसमें कोई रोक थोड़ी सकता है भाई। हारे जीते वो उनकी किस्मत है, लड़े तो कौन मना भी कर सकता है, अच्छी बात है लड़े, सब कोई अपनी अपनी किस्मत आजमाएगा।
राहुल गांधी तो कहते हैं प्रधानमंत्री बना दीजिए, बेरोजगारी और महंगाई सब कंट्रोल कर देंगे।
प्रधानमंत्री बनने के लिए कुछ करिए तभी तो प्रधानमंत्री बनोगे, करिए कुछ, इसके लिए कर्म करिए तभी तो फल की उम्मीद कर सकते हैं मैडम।
क्या नाम है अंकल आपका?
घनश्याम।
किसको जिता रहे हैं अमेठी से?
स्मृति ईरानी को।
राहुल गांधी क्यों नहीं?
राहुल गांधी विकास ही नहीं कर रहे हैं।
हम्म। आपने तीन बार उन्हें मौका दिया, फिर भी नहीं किया।
नहीं तो तीन बार रहे तो कम से कम जनता तो देखें, एक बार नहीं।
हम्म। जनता से मिलते भी नहीं थे।
मिलते हैं वही इलेक्शन बेरी आते हैं, वही के बाद दिखाई नहीं पड़ते हैं।
हाँ। और स्मृति ईरानी?
स्मृति ईरानी तो यहाँ घर बना के रहती हैं।
अच्छा, घर बना के रहती हैं यहाँ पे।
हाँ।
हम्म। अच्छा, ये बताइए कि आ, अगर हम राहुल गांधी की बात करें तो वो कह रहे हैं कि देश में बेरोजगारी मैं मिटा दूंगा, महंगाई कंट्रोल कर दूंगा, ये सब चीज़ें कह रहे हैं, अगर उनकी सरकार बन जाती है तो आपको लगता है होगा?
अरे मान लियो रोज़गार करें तो काहे आदमी जनता भूल ही जाए।
हम्म।
पंद्रह साल रहें, अगर रोज़गार करती तो काहे बरे जनता भूल ही जाते हैं। और राशन दे रहे हैं फ्री की जनता को, भाई गरीब आदमी को यही चाहिए।
हम्म। हम्म।
जल निगम जगह जगह लगवाए हैं
हम्म। लेकिन विपक्ष तो कहता है राशन दे के क्या हो जाएगा।
राशन।
हाँ।
राशन गरीब आदमी को तो यही चाहिए भाई। कुछ गरीब आदमी के ला खेती पाती है नहीं ना। अगर पंद्रह किलो पाए गए, अगर तीन आदमी है तो कम से कम पंद्रह बीस दिन का चली जाइए।
हम्म।